मंत्री परिशत के मेरे साथ ही रक्षा मंत्री स्रिमान मनोहर परिकरजी रक्षा राज्य मंत्री स्रिमान राव इंद्रजीत सी लेप्रिनल जनरल चक्रवर्थी जनरल दल्वीर सी एड्मिरल दोवन अयर्चिप मार्शल से अरुप रहा रक्षा सचीव स्रीजी मोहन कुमार देश के कौने कौने से आये हुए एन सी सी के सभी कडेट्स और विशाल संख्या में आये हुए अतिधी गण 26 जनर्वरी को प्रजास्ताग परवका उत्सार और उमंग से हम लोगों ने उसे मनाया और लोग तंत्र के प्रति हमारी स्रद्धा और निष्ठा को भारत के समिधान के प्रति हमारी आस्था को हमने फिर एक बार संकल्प बद्द किया यह वर्ष बाबा साब आंबेड करकी 125 वी जेनती का भी वर्ष है जिस महापुरुष ने देश को ऐसा उत्तम समिधान दिया जो महापुरुष जीवन भर संकटों से जूचते रहे यातनाए जेलते रहे उपेख्षा का स्विकार हुए उसके बावजुद भी उन्होंने अपने आपको कभी भी मार्ग से विचिलित नहीं होने दिया बादाय आई संकट आये और कभी कभार सामाजिक उपेख्षा वो इतना गहरा घाव करती है कि जीवन भर सामान ये मान भी उसको भुला नहीं सकता है लेकिन बाबा साब आमबेड कर हम जैसे सामान ये जीवन नहीं थे जीवन भर उपेख्षाओं को जेलने के बाद भी जब देश के लिए समिधान देने का आउसर आया उस समिधान के किसी कौने में भी किसी के प्रती दुर्भाव नहीं है बदले का भाव नहीं है उपर से जीवन भर जो जेला था उसके कारण जो मन्थन हुआ था उस मन्थन मैंसे समिधान रुपी अमरित निकाला था जो आज हमें प्रजासत्ता पर्व के इतने सालों के बाद भी आजादी के इतने वर्षों के बाद भी हमें बांधने में कंदे से कंदा मिलाकर चलने में देश के लिए अपनी अपनी जिम्मेवार या निभाने के लिए हमें प्रेरित करता है हमारा मारवर्षक है आप हिंदुस्तान के कोने कोने साय हुए वो कौन सी बात है जो हमें खीच करके लाती है वो कौन सी बात है जो हमें भाशा की कठिनाई हो तो भी बेश बुशा अलग हो रहन सहन अलग हो उसके बावजुद भी एक जूट रहने की ताकत देती है वो है हमारी भारत माता हमारा तिरंगा जंडा यह हमारा सम्मिधान और सवासो करोर देश वाजियों के सपने उनकी आशा अकांशा इच्छा हमें कुछ करने की प्लेड़ा देती है NCC कड़ेट के रुप में परेड में सामील होने का आवसर मिले अपने स्थान पर NCC में यूनिफॉर्म पहन करके सीना तान करके साथ-साथ चलने का मोका मिले कभी केंप लाइब जीने का आवसर मिले कभी सस्त्रास्त्रों को नीकर से देखने का आवसर मिले यह उमर ऐसी होती है इन सारी बातों में थ्रील होता है कुछ एडवेंचर का भाव भी होता है और रगों में देश भक्ती लगातार उर्जा बन करके हमें नए सपनों के सलिए जीने के लिए संकल्प बद्द करती रहती है जब आप 26 जन्वरी की इस परेड के लिए एक माहिने से एक समू जीवन का अनुभाव कर रहे हैं यह तो कठिनाई रहती होगी कि सुबह तीन साड़े तीन बेजे उठना मन करता है इतनी बड़ी ठंड में थोड़ा सा लंबा सोले लेकिन व्यूगल बत्ता है विसल बत्ती है चल पढ़ना होता है शुरू के पात-दस मिन तो ऐसे ही चले जाते हैं करें क्या दिन निकलेगा लेकिन जैसे ही रिधम में आ जाते हैं फिर मन करता है इस रास्ते को छोड़ना नहीं है और यही यही जिन्दगी की ताकत होती है कुछ पल भला ही उल्जन रहे लेकिन पल भर में जो अपने आपको समाल लेता है मक्सद के लिए मंजील के लिए अपने आपको आहूत कर देता है उसे जिन्दगी जीने का अलग आनंद होता है आप सभी कड़ेट एक समू जिवन के अनभूती की है मैदान में जो सिखा है वो पाया है आदेश के अनुसार हाथ पैर चलते होंगे वो डिसिप्लिन की दुनिया एक है लेकिन उसके बात अपने नई-ने मित्रों के साथ नई-ने सात्यों के साथ महिना बिताया होगा जब आप उसे छोटे-छोटे विश्यों पी जानकारी लेते होंगे खान-पान के लिए पूचते होंगे रहन-चैन के लिए पूचते होंगे तब आप अपने भीतर धीरे-धीरे मा भारती को आत्मसाथ करते हैं कश्मीर का बालक जब केरल के बालक के साथ बाते करता है तो मन से कश्मीर और केरल को जोडता है अपने पन का एसास करता है अपना विस्तार होता है सामुहिक जीवन अहम को वयम की और ले जाता है स्वक को समस्ति से जोड़ने का अवसर प्रदान करता है सामुहिक जीवन एक नई उर्जा को जन्म देता है अकेले अकेले जो अनुभव करते हैं सामुहिक जीवन में एक नई अनुभूती होती है और ऐसे ही कारकमों का माध्यम से एक सामुहिक जीवन जीने का आउसर मिलता है बादान में जो सिखते हैं उसे ज़्यादा अन्य समय में सामुहिक जीवन से सिखते हैं और मैं जानता हूँ जब आप यहां से बिदाई लेंगे वो पल कैसा होगा कितने होंगे जिनके आँख में आशू होंगे हर किसी को लगता होगा अब फीर कब मिलेंगे यह अपना पनाया कहां से जब आप अपने गाउं से यहां आने के लिए चले थे महिने भर के लिए तब न कोई छोड़ने आया होगा न किसीने आशू बाया होगा और नहीं आपके दिल में चोट पहुचियोगी कि मैं अपने गाउं से दिल्ली जा रहा हूं लेकिन आज दिल्ली से अपने गाउं जा रहे हो, अपनों के भी जा रहे हो, लेकिन कुछ खोया-खोया महसूस कर रहे हैं, यह जो अपना पन, यही देश की बहुत बड़ी ताकत होती है, इसी ताकत को एक संस्कार के रूप में जीवित रखें, देश के लिए मरने का मोका हर किसी के नसीब में नहीं होता, लेकिन देश के लिए जीने का आवसर हर इंसान की जिद्निकी में होता है, अगर हम जांगरिक प्रयास करें, हम जीएंगे तो भी देश के लिए, कुछ कर गुजरेंगे तो भी देश हवासियों के लिए, जीवन को संकल्पों से, परिश्रम क कि प्राकास्टा करके ऐसे जीवन को हासिल करेंगे जो जीवन देश को काम आएगा और तब जाकर के जीवन का संतोर्ष कुछ और होता है और इसलिए आज सारे करेट जब देश में कौने कौने में वापिस जाने वाले हैं मैं उनको बहुत पाच्छू काम आई देता हूं और जो यहां माहूल देखा है उसी माहूल को अपने यहां कैसे पनपाएं अगर यहां हमने स्वच्छता देखी हैं तो स्वच्छता का भाव अपने गा देश भक्ति का माहुल देखा आए, तो अपने गाउं में देश भक्ति का माहुल कैसे बनाएं, यहां आमने जो अनुभव किया है, उसका हम विस्तार कैसे करें, इस संकल पर को लेकर के चलें, मैं फिर एक बार सभी केरेट्स को, NCC को, NCC की परंपरा को रदे से बहुत- छुब कामनाई देता हूँ, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, बहुत-बहुत धन्यवार.